चलिए आज हम डिस्कस करते हैं डेट के बारे में। मोस्टली लोगों को डेट के फॉर्मेट के बारे में डाउट होती है कि कहाँ पे हम डॉट लगाएँ, कहाँ पे कॉमा लगाएँ, कहाँ पे डेट को फुल लिखा जाए और कहाँ पे हाफ लिखा जाए। तो ये सारी डाउट हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके सामने एक डेट डिक्टेट की जाती है ट्वेंटी एट सिक्सटीन, तो उसको लिखने का जो फॉर्मूला होगा, जब न्यूमेरिकल में आप लिखेंगे ट्वेंटी एट सिक्सटीन तो फिक्स फॉर्मेट रखें, हमेशा D D M M format चलेगा शुरुआत में। डी डी एम एम का मतलब ट्वेंटी है, डी डी दो डिजिट हो गई। अब एट ही बोला है तो सिर्फ आपको एट नहीं लिखना है, एम एम फॉर्मेट के अंदर उससे पहले ज़ीरो लगा देंगे, फिर एट लगाएँगे। फिर उसके बाद सिक्सटीन, यदि आपको सिक्सटीन बोला है तो सिक्सटीन लिखना है और टू थाउजेंड सिक्सटीन बोला है तो टू थाउजेंड सिक्सटीन लिखना है। ऐसा नहीं कि टू थाउजेंड सिक्सटीन बोल दिया सिर्फ आपने सिक्सटीन लिख दिया, या सिक्सटीन बोल दिया तो टू थाउजेंड सिक्सटीन लिख दिया, वैसा नहीं करना है। और इस तरीके के फॉर्मेट में चाहे आप डॉट लगाएँ, चाहे स्लैश लगाएँ, है ना, चाहे हाइफन लगाएँ, कुछ भी लगाएँ, वो सही होगा, सर्वमान्य है। बल्कि जो ऑफिशियल है वो डॉट होती है, बाकी इन तीनों में आपको छूट मिल जाएगी, डॉट स्लैश हाइफन आप कुछ भी लगाओ। अब सबसे महत्वपूर्ण आता है कि कॉमा कब लगेगा डेट में। कॉमा उस सूरत में लगता है जैसे मान लीजिए होता ट्वेंटियथ अगस्त टू थाउजेंड सिक्सटीन, तो उसमें हम क्या करते, महीने का नाम अल्फ़ाबेट में आ रहा है तो महीने के नाम के जस्ट बाद कॉमा आ जाता ईयर से पहले, ट्वेंटियथ अगस्त कॉमा टू थाउजेंड सिक्सटीन, इस तरीके से लिखते हैं। अब एक और फॉर्मेट हो सकता है अगस्त ट्वेंटियथ टू थाउजेंड सिक्सटीन। अब यदि हम इसको नहीं करेंगे, अगस्त ट्वेंटियथ के बाद यदि हम कॉमा नहीं लगाएँगे तो 20 और 2016 दोनों मिल जाएँगे, ठीक है। इस वजह से इनको सेपरेट करने के उद्देश्य से हम 20 के बाद में कॉमा लगाएँगे। तो इस तरीके के फॉर्मेट में डेट और ईयर के बीच में कॉमा आ जाएगा। आ गया सबको समझ में? आ गया तो वाइट टाइप करते हैं, अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट डिक्टेशन लिखते हैं। ये डेट के कुछ फॉर्मेट्स हैं जहाँ पे कॉमा लगता है, और कई लोगों का ये भ्रम है कि ईयर के बाद कॉमा लगता है। ईयर के बाद कॉमा ईयर की वजह से नहीं लगता है, वो हो सकता है उस सेंटेंस की शुरुआत इन से हो रही हो या ऑन से हो रही हो, जो अपन देखते हैं एक्सप्लेनेशन सेशन में, उस वजह से होता है। तो ये फॉर्मेट है डेट का, इसमें आप इसको सही से देखना। एक तो नंबर फॉर्मेट हो गया, दूसरा जब अल्फ़ाबेट में लिखा जाएगा महीने को तो इस तरीके से लिखा जाएगा।